अलो, गुड मॉर्निंग, हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आप सभी को मेरे चैनल में फिर से स्वागत थे, कैसे हैं आप लोग, उमिद करती हूँ, आप सब ठीक होंगे, हम लग भी ठीक हैं, आज ट्यूजडे है, और अभी मैं लंच का तेयारी कर रही हूँ, मतलब सब खतम करती हूँ, फिर नासता आराम से रिलक्स होके कर लेती हूँ, उसके बात बना दी हूँ, लंच, तो लंच आज ट्यूजडे है, आप लोग को पता है, हम लोग का नोन विच कुछ नहीं बनता है, यह सब तेयारी कर रही थी, तो मुझे लगा अभी से ब्लोग को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिए, साथ में नए आपडेट पाने के लिए आप बेल आइकन में ओल कर दीजिएगा, जिसे हर आने वाला वीडियो का नोटिफिकेसन भी आ जाएगा, और अभी मैं बना रही हूँ, लंच सब्सक्राइब कर दीजिए, यहां पर मैं आज बना रही हूँ, जो कि मस्रूम या फिर कुटी वाला चट्तू, कुछ भी कहें, जो हम लोग का स्ट्रो जो सड़ता है, उससे त्यार होता है या फिर बनता है, तो फिर उई सब का बना रही हूँ, और साथ में बना रही अफी दिनों से मन कर रहा था कि दो, चार दिन तो कम से कम हो गया, कि मुझे काफी मन था कि मैं खाऊं, तो फिर यहां पर नहीं मिलता है, तो फिर मैं इनको बोली थी कहीं से भी जुगाड कीजिए, मार्केट में तो इस ब आता नहीं हम लोग का, क्योंकि यह सब घर-घर मे है एक पेड, तो फिर यह बोले थे कि अच्छा ठीक है, तुम्हारे लिए कहीं से भी जुगाड कर दूँगा, पर पता नहीं भूल गए थे सायद, मैं इनको फिर फोन करके बोली कि यादे आपको क्या मंगवाद दीजिएगा, बोले थे, बोले आच्छा ठीक है, तुमको अभी भीजवाता हूँ, तो फिर उहीं से कहीं से जुगाड करके वो मेरे लिए भीजवा दिये हैं, और फिर मैं अभी सबको निकाल ले हूँ, ये काफी हेल्दी भी रहता है, जिन लोगों को बलड प्रेसर का कोई प्रॉबलम है ना, मतलब हाई है जिन लोग का, वो जिन लोगों को निकाल कर उसमें डाल दो, और इसका पूरा फाइदा का चीजा जाएगा ना, आप उसको खाल सकते हो, इसे अगर बहुत ज्यादा दिक्कत है आप इसको उवाल के इसका पानी भी पी सकते हो, बहुत फाइदय मन्त है, इसका ड्रम स्टीक भी बहुत पर दो बार इसके लिए परिसान होना पड़ता है क्योंकि एक बार मैं पूरा निकाल देती हूं फिर छोटा छोटा डंठल सको एक एक करके चुनती हूं और बाबा होने से कितना अच्छा हेल्प कर देते हैं तो तुरंत तुरंत हो जाता है तो फिर मैं उनको बहुत मीस करती हूँ और घर पर जाने से वो मेरे लिए जरू से इसका जुगार कर देते हैं तो देखिए जैसे मैं साग को निकाल कर रेडी कि उसमें काफी टाइम लग गया उसके बाद मैं आ गई हूँ आज थोड़ा जो मलाई वरना जमा करके रखी थी उसका थोड़ा निकाल दूँगी घी तो फिर उसके लिए थोड़ा तो पीस लेना पड़ता है जैसे ग्राइंडर में और बहुत तूरंथ हो जाता है इसके लिए कोई टाइम एक्स्ट्रा नहीं लगता है और मैं सोच रही हूँ कि थोड़ा सा जमा हुआ दही है घर पर और साथ में थोड़ा सा यहां से छांच निकल जाएगा तो फिर वो थोड़ा सा थीक है और मैं दही वेंगन बनाओंगी तो मुझे थोड़ा सा पतला दही चाहिए तो फिर इसके लिए मिला दूँगी इसका भी थोड़ा तोड़ा और इसको अगर ज़्यादा पतला करके आप पानी डाल दोगे न तो फिर खाने में अच्छा नहीं लगता है मेरे घर में थोड़ा सा गाड़ी-गाड़ी सबको छांच अच्छा लगता है तो फिर मैं जब भ उनों का जमा हुआ मलाई था तो फिर इतना सारा निकल गया तो इतना तूरंथ भी हो जाता है और इसको में आज बनाऊंगी घी को निकालूंगी देखती हूँ अभी तो फिलाल फ्रीज में रख देती हूँ जब फुर्सत होगा तभी बनाऊंगी और मेरा चाच जो है काम मे जाएगा यह सब काम निफ्टा लिए और ग्रैंडर को भी रख देती हूँ अभी फिर अभी खाना बनाने के लिए जाओंगी देखिए चावल तो उस तरफ बन गया है मेरा और अभी मैं यहां पर बेंगन को फ्राई कर रहे हूं दही बेंगन के लिए और सहजन का साग बन और सब्सक्राइब कर दो खाने से पहले बुलती है मुझे काने देजिए बतानी यह उस रूम में टीविटी देख देकर खाएगी इसलिए उहीं पर खाना चाहती है और अकले होने से वहां पर आराम से खार सकती है इसलिए बुलते यह सब तैयार कर लेती हूं फिर मिलती ह अभी साम हो चुका है और में तब से जो ब्लोग स्टॉप की थी और फिर रिस्टाट नहीं कर पाई थी तो अभी हम लोग फोड़ा मार्केट मी कर ले हैं देखिए मैं तेयार भी हो गई हूँ ज्यादा कुछ नहीं कुछ रामान मुझे एक्स्चेंज भी करना है कुछ और सा अब यह मार्केट चलते हैं फिर में घुम के आएंगे फिर मिलेंगे मास्क मुला है तो मेरा वाला उसी रूम में हुआ है यह ले आई मास्क नहीं लाई थी आई यह साम हो जाएगा साम से पहले लोट आएंगे बेटी को नहीं ले रहे हैं हो गया आज का साइक्लिंग हां गिरोगी एक काम करो घर पर हाना हां अभी तूरंत आ जाएंगे आपस गेट को गिरेगा और साइक्लिस में ढखते हैं उसको भी ले गई ती साथ में तो में काहां घूम रही है सिस्मिका घूम रही है भाई को लेकर मजा आगिया अच्छा तूरंत आजाएंगे तूरंत आजाएंगे तूम अगर बत्ती दिखाए रहे हैं न आफ से स्क्राइब पगणे न उससा बहुंगे तूम आपसे साथ में आफसार जाएंगे तूम आई झास्टूम टूम ले एंबव़गने दिखा रहे हैं ज्ये है बत्त्त आपसे क्यम मांः helmet स्च्टूम कि हम लोग आगे अभी साम का कितना वजे साड़े साथ वजे पूंचना हम लोग हम लोग आए फिर आने के बाद मैं अभी रोटी बगरा बनाई और सब्जी नहीं बनाई हूं चाहूंगे भी किचेन में बनाने के लिए बस मेरी बेटी पढ़ाई कर रही थी आपर तो बीच- और एक को तो वह पहन रही है दिखा लाओ यहां पर यह उसका आया है एक ड्रेस का मेंचिंग का आया है यह दुर्गा-पुजा का प्रिपेरेशन हो रहा है जाना है इधर उधर तो इस वज़े से हम लोग आज से प्रिपेरेशन करना चालू कर दिये और फिर क्या करना है ह हम लोग नहीं दोरई ढोल रहते है तोराइ यह दोराई क्या थे धर आधर हो गिया जरूखराए के फिर लोग जब इस दुकान से निकले तो कपी लेट हो गया पपी लेट बोलने होता बाकी दिन में मिलता है पड़े से लौड़ान शुरू है इतना लेट तक कोई नहीं ब लोग पीर नियुआ था तौराई नहीं था तौर फेर मीला नहीं और आगे मुझे थोड़ा मान करा तो कि जो मुझरूम है उसको तो अचलने का मेसे हुआ सिस्चुए है być मुझे Gleich लोग अब लोग आते हैं कैसे नहें कार विडियो को सब्षогा दो Natita Merre मैं आज भी बनाओंगी मस्रूम जो की दिन को बनाई थी उसमें से आधा बचा कर रखी थी बस फ्राइ क्या हुआ को रख दी थी तो फिर अभी मैं उसका सबजी बना दूंगी जैसे रोटी खाएंगे थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए तो फिर वहां बनाने के लिए वो सब को म है तो फिर उसमें डाल दी में दो प्याज काट कर रखी ती इस तरह से और वह सब को भी थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ कर लूंगी और फिर उसमें मसाला एड करूंगी और देखिए यह सब भी कलर चेंज हो गया है गोल्डन ब्राउन हो चुका है और का प्रेश जो कि मैं ऐसे ही फ्रीज में बना कर रखती हूं जो कि दो तीन दिन तक यूच किया जा सकता है तो फिर उसमें हल्दी सोड़ा डालना पड़ता है इसलिए मैं इस तरह का यूच करती हूं देखिए अभी यह सब को भी जैसे ओल सेप्रेट होने तक फ्राइ कर ल टमाटर को भी सोप्ट होने तक फ्राइ करेंगे बस इसमें कुछ ड्राइ मसाला डालना है जैसे हम लोग हर मसाला का सबजी बनाते हैं बिल्कुल वेसे ही बना रही हूं तो देखिए वहाँ पर मैं डाल दी नमा, खल्दी पावडर, जीरा पावडर, साथ में धन्या पाव मसाला को टमाटर जब तक सौट होगा तक भूनना है और जैसे ही अच्छा से बून जाएगा तो फिर उसमें हमें मिला देना है जो मसालों के साथ हल्ड़ी और नमक सथ वह फ्राइ किया हुआ है और छोड़ा सा फ्राइब कर देने से उसका कच्छा फंग दोर हो जाता है त पानी आपको जैसे थीगनेस चाहिए मसाला का मतलब ग्रेवी का वैसे ही देना है पानी पर सम लोग रोटी खाएंगे इसलिए मैं थोड़ा सा डाल दई हूं कि ग्रेवी होगा तो खाने में भी अच्छा लगता है तो देखिए इसको बर हम लोग को पानी इतना रखना है फि अब इस तरह से देखिए अभी में इसमें जो बड़ी इलाइची साथ में तेजपता डाली थी उसको निकाल कर अलग कर दे रहे हूं आप चाहिए तो रख भी सकते हैं पर खाने में वह जब हम लोग का मूह में आ जाता है खाने में बिल्कुल भी अच्छा ने लगता है त इस तरह से देखिए मेरा सबजी तेयार है अभी बन गया मेरा सबजी और तो चलते हैं लोग खाले ने जैसा बना पहले खा कर देखते हैं तो चलते हैं डिनर के लिए आज के लिए इंपर बाइबाई करते हैं नेक्स व्लोग में मिलेंगे तब तर ले टे क्यार बाबाई स झाल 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 झाल